जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, majuli island, Majuli dweep, यह ब्रह्मपुत्र नदी पर स्थित एक सुंदर सा नदी द्वीप है जो विश्व के बड़े नदी द्वीपों में से एक है। जहां तक इसके आकार का प्रश्न है तो आकार को लेकर या इसके क्षेत्रफल को लेकर विद्वानों में मतैक्य का अभाव है। मतैक्य का अभाव से मतलब कि सभी विद्वान इस तथ्य को मानने के लिए तैयार नहीं है कि यही द्वीप विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप है और उसके लिए कई प्रमाण भी है। लेकिन सबसे पहले इस द्वीप के निर्माण और खोज तथा विश्लेषण पर हम बात करेंगे। यह द्वीप बहुत पहले निर्मित हो चुका है, लेकिन इस संदर्भ में सबसे पहले अठारह सौ तिरपन में A J Moffat Mills, A J Moffat Mills के नेतृत्व में सर्वेक्षण किया गया था। उस समय ये बताया गया था कि यह जो नदी द्वीप है यानी माजुली नदी द्वीप है एक हज़ार दो सौ छियालीस वर्ग किलोमीटर के क्षेत्रफल में विस्तृत है। कब? अठारह सौ तिरपन में। लेकिन कालांतर में जैसे जैसे समय बीतता चला गया, नदी के कटाव के कारण तथा मानवीय अतिक्रमण के कारण इसके आकार में तीव्रता से कमी हुई और दो हज़ार एक तक की ये सूचना है कि इसका क्षेत्रफल घटकर लगभग आठ सौ इक्कीस दशमलव छः चार वर्ग किलोमीटर ही रह गया है। ठीक, तो ये सुंदर सा द्वीप अब ये संकटग्रस्त अवस्था में कहा जाए, अगर हम बायोडाइवर्सिटी के टर्म में ले तो इंडेंजर्ड हो रहा है, संकट अवस्था में आ चुका है। यद्यपि इस तथ्य पर इन्वायरमेंटलिस्टों का कहने का मतलब पर्यावरणविदों का ध्यान गया है और दो हज़ार सोलह-सत्रह में सिफारिश की गई थी कि इसे भी विश्व विरासत स्थल के अंतर्गत रख दिया जाए, लेकिन अभी तक उसमें सफलता नहीं मिली। क्लियर? तो यह पूरा का पूरा एक सुंदर नदी द्वीप अब संकटग्रस्त अवस्था में है। अब इसका विकास कैसे हुआ, पहले यहाँ हम बात आपसे कर लेते हैं, फिर मानचित्र पर बात करेंगे। तो विद्वानों का मानना है, बेसिकली भूगर्भ शास्त्रियों का मानना है कि ब्रह्मपुत्र घाटी एक रिफ्ट घाटी है। तो सिस्मिक एक्टिविटी के कारण जहां ये द्वीप बना है, सुबनसिरी और ब्रह्मपुत्र, जहां सुबनसिरी ब्रह्मपुत्र से मिलती है उसके आसपास के क्षेत्रों में अभी मैप पर हम देखेंगे तो वहां फॉल्ट जोन बना भूकंपी क्रिया के कारण। तो जब फॉल्ट बन गया तो उस फॉल्ट के सहारे पानी का रिसाव शुरू हुआ। रिसाव मतलब कि जो मेन कोर्स था ब्रह्मपुत्र का, वहां से पानी धीरे धीरे वहां से बहने लगा और जब उसके बाईं तरफ से, अगर नदी इधर से आ रही है, मान लो इधर से आ रही है तो बाईं तरफ से या इधर से नदी के कोर्स को हम देख रहे हैं, जिधर से नदी आ रही है ब्रह्मपुत्र, वहां से अगर देखने की कोशिश कर रहे हैं तो दाहिनी तरफ से एक चापाकार आकृति बनी और मेन कोर्स को छोड़कर जो मेन करंट थी ब्रह्मपुत्र की, उससे होकर यानी हिमालय की तरफ से होकर एक धारा निकली जिसको हम खेरकुटिया कहते हैं। तो उसके मध्य का भाग द्वीप में परिवर्तित हुआ और धीरे धीरे यहाँ निक्षेप भी जमा होने लगा। तो कहने का तात्पर्य है कि इस द्वीप के विकास में एक तो सिस्मिक एक्टिविटी और दूसरा अवसाद का, अवसाद के जमाव की प्रमुख भूमिका है। तो पहले इसको हम मानचित्र पर देखते हैं। तो देखो ये भारत का मानचित्र है। तो यहाँ से ब्रह्मपुत्र निकली, ब्रह्मपुत्र को तिब्बत में सांगपो या यारलुत जांगबो बोलते हैं। और यहाँ से जैसे ये दक्षिण की तरफ आते हैं अरुणाचल प्रदेश में इसको दिहांग कहते हैं। और दिहांग इसके बाद जब दिहांग नदी मैदानी क्षेत्र में आती है सादिया के पास, तो ये धीरे धीरे पश्चिम की तरफ चलती है और धुबरी के पास बांग्लादेश में इंटर करती है। और यहाँ पर गंगा नदी बांग्लादेश की सीमा को क्रॉस करके इससे मिलती है। इधर से मेघना या बराक नदी भी मिलती है। तो जैसे ये नदी ब्रह्मपुत्र नदी, जिसको तिब्बत में सांगपो या जांगबो कहते हैं, नमचा बरवा के पास से जैसे महान महाखंड बनाते हुए अरुणाचल प्रदेश को टच करती है, अरुणाचल प्रदेश में इंटर करती है, वहाँ इसको दिहांग कहते हैं। और सादिया के पास यह जब महान मैदान वाले क्षेत्र में, कहने का मतलब महान मैदान का भाग है असम का मैदान या ब्रह्मपुत्र का, वहाँ इंटर होती है तो यहाँ से इसको ब्रह्मपुत्र कहते हैं। और पुनः जब ये बांग्लादेश में इंटर करती है तो इसको जमुना बोलते हैं। और जब गंगा मिलती है तो पद्मा, और बराक मिल गई तो मेघना के नाम से जानी जाती है। तो यहाँ पर जहाँ ये ब्रह्मपुत्र हुई तो थोड़ी दूर जैसे ये नदी आगे बढ़ती है तो यहाँ बताया कि सिस्मिक एक्टिविटी हुई और यहाँ से एक शाखा निकली जिसको खेरकुतिया कहते हैं। और मध्य का जो ये भाग है, थोड़ा सा इसको मैं बड़ा कर दूं, ये जो मध्य का भाग है ये द्वीप बन गया और ये खेरकुतिया हो गई, क्लियर। और इधर से एक नदी यहीं पर मिलती है सुबनसिरी, यहाँ पर एक नदी मिल जाती है इसे सुबनसिरी। तो ये द्वीप हुआ माजुली द्वीप, जिसको कहा जाता है कि विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप है। अब इसको हम बड़े मैप पर कई तथ्यों के साथ देखते हैं। माजुली द्वीप के संदर्भ में जो इसके निर्माण की प्रक्रिया उसको भी हम देखते हैं, आसपास से संबंधित यानी इसके इससे संबंधित अन्य तथ्यों को भी हम देखते हैं। अब आप देखो यहाँ पर ये ब्रह्मपुत्र नदी है जिसको तिब्बत में सांगपो और चीनी भाषा में इसको यारलुत जांगबो जिंगजन कहा जाता है। और जैसे नदी नमचा बरवा के पास अरुणाचल प्रदेश में प्रवेश की, क्या नाम दिया गया? दिहांग। और आगे जैसे सादिया है, सादिया से आगे बढ़ी और धुबरी तक तो इसको ब्रह्मपुत्र कहते हैं। और जब इंटर होती है बांग्लादेश में तो जमुना बोलते हैं, और जब गंगा मिलती है पद्मा के नाम से तो यहाँ पद्मा, और फिर बराक नदी मिलती है मेघना के नाम से तो इसको मेघना बोलते हैं। क्लियर? तो पांच नाम ये आपके सामने आ गया। अब यहाँ पर देखो माजुली कैसे बनता है। जैसे ये नदी इंटर हुई तो अत्यधिक मात्रा में अवसाद लेकर आई, तो यहाँ पर देखो ढाल में परिवर्तन होता है। तो एक तो अवसाद जमा कर दी और नदी यहाँ मियांडरिंग करती है, विसर्प करती है, तो स्पीड कम हुई और अवसाद जमा हुआ, तो इसके हिमालय वाले भाग से अगर इधर से जा रही है तो राइट साइड से एक शाखा विकसित हो गई। अब इस शाखा को नाम दिया गया खेरकुटिया। क्या नाम दिया गया? खेरकुटिया। क्लियर? क्या नाम दिया गया? खेरकुटिया। तो इधर से जल का प्रवाह हुआ, इधर से भी जल प्रवाह हुआ। मेन मेन कोर्स जो है, कहने का मतलब मुख्य जो चैनल या धारा है वो दक्षिण की तरफ से निकल रही है और उत्तर की तरफ से उसकी क्या हो गई, एक तरह से कहा जाए सहायक, जो कि खेरकुटिया के रूप में इधर गई, और बीच का जो येलोइश कलर ये देख रहे हैं यही धीरे धीरे माजुली द्वीप के रूप में विकसित हुआ। लेकिन भूगर्भ शास्त्रियों का मानना है कि इसके विकास के पीछे अवसाद तो है, साथ में जब भ्रंशन की प्रक्रिया हुई, ब्रह्मपुत्र घाटी अपने आप में रैंप घाटी है, ये हम जानते हैं। भ्रंश घाटी से संबंधित ही एक भाग होता है रैंप घाटी। भ्रंश घाटी में क्या होता है कि मध्य का भाग अवतलित हो जाता है और पार्श्वीय भाग खड़े रहते हैं। इसमें क्या होता है, मध्य का भाग स्थिर होता है और पार्श्वीय भाग क्या होते हैं, उत्थापित होने लगते हैं। तो इधर जो उत्थापित भाग हुआ, ये मेघालय का पठार है, इधर से शिवालिक रेंज तो ऊपर चला गया, तो ये भ्रंश से प्रभावित तो पहले से ही क्षेत्र रहा है। तो भूगर्भ शास्त्रियों का मानना यह है कि यहाँ पर जब भ्रंशन प्रक्रिया हुई तो इसके समानांतर एक नया भ्रंश विकसित हुआ, उसमें यानी दरार हुआ, और उस दरार से मेन कोर्स का पानी, कहने का मतलब जो मेन चैनल था दिहांग का, वो इसके अंदर इंटर हुआ या ब्रह्मपुत्र का, और इधर से प्रवाहित होने लगा और मेन चैनल इधर से जा ही रहा था। तो बीच में ये क्या हो गया, स्थलीय भाग विकसित हो गया। यही स्थलीय भाग धीरे धीरे नदी द्वीप के रूप में विकसित हो गया। तो एक तो भ्रंशन की प्रक्रिया और दूसरे में अवसादीकरण। अब इस संदर्भ में जैसा कि बताया कि सबसे पहले जो विश्लेषण आया, स्पष्ट रूप से जो वैज्ञानिक विश्लेषण आया अठारह सौ तिरपन में A J Moffett Mills, A J Moffett Mills नामक भूगर्भ शास्त्री ने सर्वेक्षण के दौरान इसको विधिवत विश्लेषित करने का प्रयास किया और उस समय बताया गया कि इस पूरे नदी द्वीप का जो क्षेत्रफल है एक हजार दो सौ छियालीस वर्ग किलोमीटर, अर्थात बारह सौ छियालीस वर्ग किलोमीटर में यह विस्तृत है। लेकिन धीरे धीरे नदियों के कटाव के कारण इधर से खेरकुटिया और इधर से सुबनसिरी का भी कोर्स आ रहा है। सुबनसिरी नदी है ये, आकर ये मिल रही कौन सी नदी, सुबनसिरी। सुबनसिरी में भी कई सहायक नदियां हैं, दिकरान है, कमला होगी।
दिकरान है, कमला है, तो ये आकर मिलती है, तो यहाँ से धीरे धीरे कटाव होने लगा। कटाव होने के कारण इसके आकार में तीव्रता से कमी आने लगी और साथ में जो यहाँ मानव बसाव है वह भी इसके लिए उत्तरदायी है। तो ये हो गया माजुली द्वीप। और माजुली द्वीप का जैसे क्षेत्रफल हमने बताया कि शुरू में जो अठारह सौ तिरपन में बताया गया 1246 वर्ग किलोमीटर लगभग, वो 2001 की सूचना के अनुसार घटकर आठ, आठ सौ इक्कीस दशमलव छः चार वर्ग किलोमीटर रह चुका है, यानी eight hundred twenty one point six four square kilometre ही रह गया है और इस पर खतरा मंडरा रहा। इस खतरा को देखते हुए ही भारतीय संघीय सरकार, असम सरकार दोनों ही जागरूक हैं और इसको विश्व के मानचित्र पर लाने के लिए 2016-17 में प्रयास किया गया था 2016-17 के वित्त वर्ष में कि इसको विश्व विरासत का स्थलों में रख दिया जाए तो लोगों का अटेंशन रहेगा, लेकिन अभी तक सफलता नहीं मिली। जब सफलता नहीं मिली तो तत्कालीन सरकार ने, तत्कालीन असम सरकार ने 2016 में माजुली द्वीप को जिला घोषित कर दिया। पहले ये जोरहाट जिला का उत्तरी भाग हुआ करता था, अब ये क्या हो गया, मात्र 1246 वर्ग किलोमीटर का क्षेत्र जो कि पहले था, वर्तमान में 822-24 मान लो है, कहीं कहीं 844 दिखता है, तो लगभग 820 वर्ग किलोमीटर के क्षेत्र को ही उन्होंने जिला घोषित कर दिया। ठीक, किसका जिला हुआ? असम राज्य का। अब यहाँ पर अब देखो तो इस छोटी सी जगह में 246 तो गांव हैं और लगभग 20 पंचायतें हैं। और यहाँ की संस्कृति भी क्या है, अद्भुत है। यहाँ नौ वैष्णव परंपरा का बहुत ज़्यादा प्रभाव है। नौ वैष्णव परंपरा का क्या है, काफ़ी प्रभाव है। तो यह विश्व का एक बड़ा नदी द्वीप है जिसको हम क्या नाम देते हैं, माजुली। क्या नाम देते हैं, Majuli river island, जो ब्रह्मपुत्र नदी पर स्थित है। इसका जो मूलतः क्षेत्रफल था 1246 वर्ग किलोमीटर, लेकिन नदियों के कटाव के कारण, नदियों के कटाव के कारण और मानवीय अतिक्रमण के कारण इसके आकार में तीव्रता से कमी हुई है। जो वर्तमान में जो सूचना है 2001 तक की, कि यह घटकर, इसका क्षेत्रफल जो है घटकर 821.64 वर्ग किलोमीटर ही रह चुका है। अतः इसको बचाने की ज़रूरत है। अगर इसके लिए एक सेंटेंस दिया जाए तो यह द्वीप जो है इंडेंजर्ड है, संकटग्रस्त अवस्था में है। इसको देखकर ही इसको विश्व विरासत स्थल में शामिल करने की कोशिश की गई थी। अभी भी प्रयास जारी है और हो सकता है कि निकट भविष्य में इसको शामिल कर लिया जाए। लेकिन अब देखो, जहां तक प्रश्न है, विद्वानों में जो मतभेद है कि क्या माजुली द्वीप जो ब्रह्मपुत्र नदी पर है और एक तरफ से इसकी शाखा खेरकुटिया है और यहीं पर मिल रही है सुबनसिरी, क्लियर। तो वास्तव में क्या माजुली द्वीप विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप है? तो इसके प्रमाण है कि इससे भी बड़े कुछ नदी द्वीप हैं। विशुद्ध नदी द्वीप की अगर हम बात करें कि इसी तरह से नदी के मध्य डेल्टा की बात न करें तो एक द्वीप है जिसका नाम है बनानाल। क्या नाम है? बनानाल, जो कि ब्राजील की नदी अरगाइवा, नदी का नाम क्या? अरगाइवा नदी पर वो द्वीप है जिसका क्षेत्रफल उन्नीस हजार एक सौ बासठ वर्ग किलोमीटर बताया जाता है। कितना? उन्नीस हजार एक सौ बासठ वर्ग किलोमीटर। और यहाँ पर जैसे एक तरफ से इसकी सहायक नदी के रूप में आ रही है, यहीं से निकली और यही नदी आकर आगे मिल गई जिसका नाम खेरकुटिया है, तो वहाँ अरगाइवा नदी की, की जो ब्रांच अलग हुई है उसका नाम है जाबुरू। क्या नाम है? जाबुरी। अभी मानचित्र पर उसको भी देखेंगे। तो अगर उससे हम तुलना कर रहे हैं तो माजुली द्वीप काफी छोटा है। यहाँ कहाँ एक हजार दो सौ छियालीस अगर मूल क्षेत्रफल हम लेते हैं जो शुरुआत में आया था, और उसका क्षेत्रफल कितना? उन्नीस हजार एक सौ बासठ वर्ग किलोमीटर। कौन सा द्वीप? बनानाल, जो कि अरगाइवा नदी ब्राजील पर है और उसकी जो सहायक नदी उसके एक तरफ से जा रही है, जैसे खेरकुटिया जा रही है, उसका नाम जाबुरू है। इसी तरह से दूसरा जो सबसे बड़ा नदी द्वीप माना जाता है, लेकिन वो डेल्टा पर है, विश्व की सबसे बड़ी नदी अमेजन, अमेजन की डेल्टा पर उसके ठीक सामने एक द्वीप है जिसका नाम है माराजो। क्या नाम है? माराजो। और माराजो एकदम विषुवत रेखा से थोड़ा सा दक्षिण में है। अगर विषुवत रेखा को हम लेते हैं तो विषुवत रेखा से 1.55 डिग्री दक्षिणी अक्षांश में स्थित है, जो कि अमेजन नदी के डेल्टा पर नाम क्या है? माराजो। और उसका विस्तार तो लगभग बयालीस हजार वर्ग किलोमीटर में, कितना? बयालीस हजार वर्ग किलोमीटर में है, लेकिन वह एक द्वीप समूह है, आर्किपेलागो है। उसी प्रकार से अगर हम मेघना की बात करते हैं, यहां देख लो इसको, तो एक द्वीप ये बांग्लादेश में, जब यहां से ब्रह्मपुत्र गंगा मिली तो पद्मा और मेघना हुई, तो मेघना के सामने ये द्वीप है हटिया आइलैंड, जो कि पंद्रह सौ वर्ग किलोमीटर का है। लेकिन यहाँ पर सागर का भी योगदान है, लेकिन माना जाता है कि ये मेघना की डेल्टा पर है, यानी ब्रह्मपुत्र का जो डेल्टा है, गंगा ब्रह्मपुत्र का सम्मिलित डेल्टा, तो इसको भी माना जाता है। अब जहां तक ब्राजील की हम बात करें तो इसको भी मैप पर हम एक बार देख लेते हैं। देखें आप, सबसे पहले अमेजन रिवर है, ये पूरा का पूरा सेलवास क्षेत्र। अमेजन के जंगल को क्या कहते हैं? सेलवास, धरती का फेफड़ा। यहां से नदी आई, विश्व की सबसे बड़ी नदी, लंबी नहीं बड़ी। लंबी कौन है?
नाइल है, अफ्रीका की नील नदी। अब यहाँ पर ये द्वीप बना जिसका नाम क्या है, मारेजो। तो मारेजो क्या आर्किपेलागो है, द्वीप समूह है, लगभग बयालीस हजार वर्ग किलोमीटर का, लेकिन यह अटलांटिक महासागर में निर्मित हो रहा है। तो इस पर विद्वानों के, के संदर्भ में अगर देखा जाए तो उनमें क्या है, मतैक्य का अभाव है, वो मानते नहीं, बोलते हैं तो सागर में है। लेकिन अब पुख्ता प्रमाण यहाँ, जैसे मैंने बोला अरगाइवा नदी है, अरगाइवा नदी पर ये क्या है, जाबूरी द्वीप। तो ये जाबूरी द्वीप है जो ब्राजील के मध्य पश्चिमी भाग में दिख रहा है दक्षिण में। तो यहाँ से अरगाइवा नदी जाती है और जहाँ अमेजन मिल रही है उसके ठीक दक्षिण में जाकर अटलांटिक महासागर में मिलती है। तो ये द्वीप है जिसका नाम क्या है, बनानाल, क्या नाम है, बनानाल आइलैंड। इसका जो विस्तार है उन्नीस हजार एक सौ बासठ दशमलव दो पाँच वर्ग किलोमीटर में। ना नदी का नाम क्या है, अरागुआ, और यह क्या है, जाबूरा। द्वीप का नाम क्या है, बनानाल। तो इस संदर्भ में चूंकि हमें अपने द्वीप की बात करनी थी, कौन से द्वीप की, माजुली की, लेकिन उससे संबंधित जितने पक्ष हैं उसको हमें याद करना है। क्लियर। अब पुनः हम वापस आते हैं। Majuli river island किस पर है, एक बार रिवीजन दे दें। ब्रह्मपुत्र नदी पर। इसकी एक शाखा खेरकुटिया के रूप में गई, दोनों के बीच में यहाँ मिलने वाली नदी दूसरी कौन है, सुबनसिरी, जो ब्रह्मपुत्र की प्रमुख सहायक नदी है सुबनसिरी। अब ब्रह्मपुत्र की स्थिति आप देख रहे हो, ब्रह्मपुत्र नदी यह है जिसको तिब्बत में सांगपो कहते हैं, चीन माने तिब्बती लैंग्वेज में सांगपो कहा जाता है, सांगपो का मतलब होता है पवित्र नदी, ठीक। और चीनी लोग क्या बोलते हैं, यारलुत जांगबो लियांगिन, यारलुत जांगबो लियांगिन। और जैसे इंटर करते इसको दिहांग बोलते हैं अरुणाचल प्रदेश में। और सादिया से लेकर धुबरी तक जो मैदानी भाग है असम का, वहाँ इसको हम ब्रह्मपुत्र बोलते हैं। जैसे ये बांग्लादेश में इंटर होती है जमुना, और गंगा मिली तो पद्मा, और जैसे बराक या मेघना मिलती तो मेघना के नाम से जानी जाती है। और ये द्वीप बना यहाँ। क्लियर। तो इसके संदर्भ में जो तथ्य है उसको दिमाग में रखेंगे, जो भ्रांतियां उनको भी आप क्या करेंगे, दूर कर लेंगे। क्लियर।